नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम इंजीनियर VINAY RAI है और आप देख रहे हैं करियर इन्फोविज इंस्टीट्यूट। दोस्तों, इस नई वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस नई वीडियो के थ्रू मैं आपको अपने पूरे स्कूल के बारे में बताऊंगा, जो कि एक CBSE pattern English medium school है। बहुत सारी QUERY आ रही है पूरे ऑल ओवर इंडिया से। लोग यही पूछ रहे हैं कि सर आपका फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है, बच्चे का क्या सिस्टम होगा, कैसे स्कूलिंग होगी, स्कूल की पढ़ाई होगी या नहीं। तो इन सभी सवालों के जवाब, बच्चे का एज क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, एडमिशन का क्या सिस्टम है, रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट हो रही है, आप लोग कितने साल के लिए एडमिशन लेते हैं, तो इस वीडियो के थ्रू मैं आपको 20 ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा। अगर आपने पूरी वीडियो ध्यान से देखी दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं कि आपको पूरी क्लियरिटी हो जाएगी, आपको बार बार कॉल नहीं करना पड़ेगा, आपको परेशान नहीं होना पड़ेगा। और जो हमारे जो बैचेज़ हैं जो कि स्टार्ट हो रहे हैं, मैं आपको बता दूं 1 अप्रैल से जो स्टार्ट हो रहे हैं, उसके लिए आपको 31 मार्च से पहले पहले आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो हमारे दो इंपॉर्टेंट नंबर है जो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं, 7027333764 और 7027666083, इन नंबर्स पे कॉल करके आप फ्यूचर में किसी भी कोर्सेज से रिलेटेड जानकारी ले सकते हैं। और आगे चलते हैं, जो फर्स्ट POINT ये है कि दोस्तों जो ये एडमिशन प्रोसेस है पूरा, ये एक साल का प्रोसेस है जिसमें हम लोग अप्रैल से लेके मार्च तक बच्चों को पढ़ाते हैं। और जितने भी इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम होते हैं, जैसे मान लीजिए बच्चा 4th class में है तो 4th में वो जितने भी एग्ज़ाम दे सकता है वो हम सारे कवर कराते हैं। उसके फॉर्म्स वगैरह भरना, हम उसको आपको हेल्प करते हैं, वो सारा फॉर्म्स वगैरह कब आता है कब निकलता है, वो सारी गाइडेंस हम लोग पेरेंट्स को देते हैं। तो ये जो पूरा है ये पूरा कंप्लीट 1 ईयर का प्रोसेस है। और जो एडमिशन है मैं आपको बता दूं, सेकंड POINT ये है कि ये जो स्कूल है ये पूरा CBSE affiliated English medium school है। तो ये CBSE pattern school है। जैसे आपका बच्चा वहाँ पे स्कूल में पढ़ रहा है वैसे ही वो हमारे पास आ करके पूरा जो है वो तैयारी करेगा एक साल के लिए। ठीक है दोस्तों, थर्ड POINT ये है कि ये पूरा जो है वो इंग्लिश मीडियम रेसिडेंशियल स्कूल है। रेसिडेंशियल स्कूल में बच्चा हमारे पास ही रहेगा, फुल डे सारा सिस्टम होगा। सवेरे 5:30 बजे बच्चों को उठाते हैं, स्पोर्ट्स एक्टिविटी वगैरह होती है, 8 बजे से लेके 2 बजे तक प्रॉपर स्कूल चलता है। उसके बाद शाम को 4 से 6 बजे तक बच्चे स्पोर्ट्स एक्टिविटी खेलते हैं। ठीक है ना, तो ये सारी चीज़ें हैं। आगे चलते हैं, फोर्थ POINT जो है कि ये पूरा जो को एजुकेशनल स्कूल है, को एजुकेशनल में दोस्तों बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए, मतलब बॉयज़ भी आकर के यहाँ पे Sainik school, military school, NDA वगैरह की तैयारी कर सकते हैं और गर्ल्स भी यहाँ पे आके तैयारी कर सकती हैं। पूरा बोर्डिंग स्कूल है, बहुत बड़ा है, पूरा 70 एकड़्स में बहुत बड़ा स्कूल है। अंदर ही mess, canteen, cafeteria, library, auditorium सब कुछ अंदर है, प्लेग्राउंड, बहुत बड़ा कैंपस है। तो आगे चलते हैं, फिफ्थ जो POINT है कि दोस्तों अगर आप लोग एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको पहले ही एडवांस रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, अपनी सीट्स बुक करानी पड़ेगी। दोस्तों हमारे पास जो सीट्स होती है वो हर क्लास में 30-30 सीट्स होती हैं। तो ये CBSE pattern है, तो ऐसा नहीं है कि मैं अपनी मर्जी से 100 एडमिशन ले लूँ, 200 एडमिशन ले लूँ, ऐसा नहीं होता है। हर क्लास में एक मिनिमम सीट्स होती है, तो उसके लिए आपको 20,000 दे करके पहले ही आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। और आज जब आप यहाँ पर आएंगे, आप विजिट करेंगे, हम आपको पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर दिखाएंगे, स्कूल दिखाएंगे, बच्चों से मिलवाएंगे। अगर आप सेटिस्फाई हो जाते हैं तो हम आगे की फ़ीस लेंगे, और अदरवाइज़ हम आपने जो पहले 20,000 जो अभी आपने जनवरी फरवरी मार्च में जो रजिस्ट्रेशन कराई है वो हम आपको रिफ़ंड कर देंगे अगर आपको किसी भी तरह की दिक्कत आती है तो। क्योंकि आपने हमारा स्कूल अभी तक तो देखा नहीं है, आपने विजिट नहीं किया है। जब तक आप लोग 100% सेटिस्फाई नहीं हो जाते, जब तक आप लोग 100% मतलब आपको एक मेंटल सेटिस्फेक्शन नहीं हो जाती है, तब तक आपसे आगे का एडमिशन प्रोसेस नहीं होगा। ठीक है जी। तो आगे चलते हैं, जो सिक्स्थ POINT है कि फिफ्थ POINT है, जो आपको रजिस्ट्रेशन है वो एडवांस कराना पड़ेगा और वो भी आपको पहले ही कराना पड़ेगा। 31 मार्च जो हमारी लास्ट डेट है एडमिशन की, मार्च तक हम लोग ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं। 1 अप्रैल से हमारा जो स्कूल है वो स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो मेनली इंपॉर्टेंटली यही कि आप पहले ही रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, उसके बाद अपना स्कूल में आइए, विजिट कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिक्स्थ POINT ये है कि जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है दोस्तों वो है आपका रिफंडेबल। अगर आपको किसी भी तरह की दिक्कत आती है, जो आपने 20,000 पहले अभी जनवरी फरवरी में काफ़ी सारे लोगों ने सीट्स बुक करा ली है, तो करीब करीब <clears throat> 100+ एडमिशन्स हो चुकी हैं। तो उन्होंने क्या है कि जो बहुत ज़्यादा दूर से लोग आ रहे हैं तो उन्होंने सिर्फ 20,000 दे के अपनी रजिस्ट्रेशन करवा ली है, वो भी रिफंडेबल है ताकि उनको किसी तरह की प्रॉब्लम ना आए। आगे चलते हैं, जो 7th class है, जो एडमिशन है वो फर्स्ट से लेकर 10th class में आप किसी भी क्लास में एडमिशन करवा सकते हो। हर क्लास में जो सीट्स है वो minimum to minimum 30 seats available है। ठीक है जी। तो और ये पूरा प्रोसेस आपको पहले ही एडवांस में कंप्लीट करना पड़ेगा। एट्थ POINT ये है कि हर क्लास में जो सीट्स हैं, जो मिनिमम सीट्स हैं वो 30 सीट्स हैं, चाहे वो बॉयज़ हैं चाहे वो गर्ल्स हैं, वो कोई भी एडमिशन करवा सकते हैं। हमारे पास एक एक परिवार से करीब करीब 4-4 5-5 लोगों ने एडमिशन करवाया हुआ है, जैसे मासी के बेटे ने और चाचा के लड़के ने, इस तरीके से काफ़ी लोगों ने एडमिशन करवाया हुआ है। तो आगे चलते हैं, नाइन्थ POINT जो ये है कि इसमें जो है वो आपका सवेरे 8 बजे से लेके 11 बजे तक जो है वो आपका स्कूल की पढ़ाई होती है, एकेडमिक्स की पढ़ाई होती है, जिसमें आपको मैथ्स, साइंस, इंग्लिश, हिंदी वो पढ़ाया जाता है। फिर 11 बजे आपका टी ब्रेक होता है और टी ब्रेक के बाद आपका जो सेकंड हाफ होता है उसमें कॉम्पिटिटिव पढ़ाई होती है, जिसमें आपको SAINIK SCHOOL हो गया, military school हो गया, gurukul हो गया, dagshai हो गया, ठीक है जी, उसकी पढ़ाई आपको कराई जाती है। और जो 10th POINT है, मैं आपको बता दूं कि 11 बजे टी ब्रेक होता है, दिन में 2 बार टी ब्रेक होता है, एक बार 11 बजे होता है और एक बार शाम को 6 बजे होता है, जिसमें आपको बच्चे को हल्के फुल्के स्नैक्स दिए जाते हैं ताकि उसको कोई प्रॉब्लम ना आए। ठीक है जी।
और जो 11th point है कि 11:20 से लेके 2 बजे तक जो आपका सेकंड हाफ है, मैं आपको बता दूं जो सेकंड हाफ है उसमें कॉम्पिटिटिव पढ़ाई होती है। कॉम्पिटिटिव पढ़ाई का मतलब ये होता है कि उसमें आपको ऑब्जेक्टिव तरीके से जो टिक मारने वाले क्वेश्चन है वो कैसे अटेम्प्ट करने हैं, और उसमें मैथ्स है आपका, साइंस है, इंग्लिश है, आपका रीजनिंग आता है। और आपको बता दूं कि रीजनिंग स्कूल्स वगैरह में नहीं कराया जाता है, तो स्कूल जो ये कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से आपको रीजनिंग भी कराया जाता है। जीके पे काफ़ी ध्यान दिया जाता है क्योंकि जीके में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के साथ हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी भी आता है। ठीक है जी। तो आगे चलते हैं, जो 12th point है आपका, जो इवनिंग में शाम को 4 से 6 डेली 2 घंटे जो है वो आपको स्पोर्ट्स एक्टिविटी कराई जाती है, जिसमें आपको खेलने कूदने का पूरा सिस्टम है। आपको इसमें cricket, football, volleyball, sports teacher अलग है। तो हर रोज़ बच्चा जो है 2 घंटे तो डेली खेलेगा ही खेलेगा। सवेरे मैं आपको बता दूँ, जब बच्चे 5:30 बजे उठते हैं उसके बाद हर रोज़ सवेरे 5:50 से लेके 7 o'clock तक बच्चे जो है वो मेडिटेशन वगैरह करते हैं, अपनी एक्सरसाइज करते हैं। फिज़िकल फिटनेस पे काफ़ी ध्यान दिया जाता है क्योंकि अगर आप डिफेंस कोर्सेज़ की तरफ जा रहे हो और आपकी पर्सनालिटी जो है वो, आपकी कम्युनिकेशन जो है अगर आपकी स्ट्रॉन्ग नहीं है, आपकी फिजिकली आज जो आपकी बॉडी है वो बढ़िया नहीं है, तो आगे चल के आपको 101% दिक्कत आएगी। चाहे आप किसी स्कूल में जाना चाहते हैं, तो मैं ये मैसेज उन लोगों के लिए जो लोग घर पे तैयारी करा रहे हैं बच्चों को। अब क्या है, घर पे आपको एक कॉम्पिटिटिव माहौल नहीं मिलता है, घर पे आप लोग फिजिकली तैयारी नहीं करा सकते, तो वहाँ पे बच्चे मार खा जाते हैं। ठीक है जी। तो इसके बाद जो 13 POINT है, मैं आपको फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में बहुत QUERY आ रही है कि सर आपका फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है। मैं आपको बता दूं कि जो हमारा बोर्डिंग स्कूल है, बहुत, मैं आपको बता दूं बिल्कुल एवरेज फैसिलिटीज़ है, बहुत ज़्यादा हाई फाई फैसिलिटीज़ नहीं रखी हुई हैं। और जो इसकी फ़ीस भी है वो भी बिल्कुल नॉमिनल है, एवरेज है, क्योंकि हमें जो फैसिलिटीज़ देनी है वो आपको sainik school के अकॉर्डिंगली देनी है, military school के अकॉर्डिंगली देनी है। कल को आपका बच्चा gurukul में जाएगा, dagshai जाएगा, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा हाई फाई फैसिलिटीज़ नहीं है। तो हमें आपके बच्चे को उसी तरीके से तैयार करना है ताकि बच्चा वहाँ पे जाके एडजस्ट हो जाए। अभी थोड़े दिन पहले हमारे पास एक पेरेंट्स आए थे तो बता रहे थे कि सर जो है कि रूम में अब सर्दियाँ बहुत पड़ रही हैं तो रूम हीटर वगैरह चाहिए। तो रूम हीटर जो है वो आपको घर पे तो मिल जाएगा, लेकिन आपको किसी बोर्डिंग स्कूल में रूम हीटर नहीं प्रोवाइड किए जाते हैं। क्या कल को आपके बच्चे को बोर्डिंग स्कूल में जो है, sainik school में, military school में रूम हीटर मिलेगा? क्या बच्चे को वहाँ पे एसी मिलेगा? नहीं ना। तो वो चीज़ आपको नहीं दी जाएगी। जो फैसिलिटीज़ हमने आपको देनी है वो बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल sainik school, military school वाला हमने माहौल देना है ताकि आपका बच्चा वहाँ पर जाके बड़े आराम से एडजस्ट हो जाए, अपनी पढ़ाई करे और 12th के बाद डायरेक्टली आर्मी ऑफिसर बन के निकले। तो जो फीस स्ट्रक्चर है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड क्लास का जो फीस स्ट्रक्चर है, मैं आपको बता दूं 1 लाख रुपीस फीस स्ट्रक्चर है। पूरा एक साल का रहना पीना खाना, इसके अंदर बुक्स है, बैग है, मटेरियल है, ड्रेस है, पूरे साल भर का जो है वो सब कुछ इंक्लूडेड है इसके अंदर। और 10,000 रुपीज़ सिक्योरिटी है जो कि रिफंडेबल है, और 10,000 रुपीज़ आपकी पॉकेट मनी है जो कि आपके बच्चे पे एक्सपेंस की जाएगी, खर्च की जाएगी। हम लोग बच्चे को जो है वो घुमाने के लिए हर मंथ में बच्चे को हम लोग जैसे बाहर लेके जाते हैं घुमाने के लिए, ठीक है जी, अलग अलग जगह पर, जैसे sainik school वगैरह में लेके जाते हैं घुमाने के लिए, military school में RIMC Dehradun में विजिट कराते हैं बच्चों को, gurukul kurukshetra में बच्चों को लेके जाते हैं ताकि बच्चे को पता चले कि हाँ यार फ्यूचर में मुझे RIMC Dehradun में जाना है, तो ये वो जगह है जहाँ पे मुझे सेलेक्ट होना है।
ठीक है जी। वो बच्चों का ड्रीम होता है, तो वहाँ पे हम लोग लेके जाते हैं बच्चों को विज़िट कराने के लिए। तो हर महीने एक छोटा ट्रिप हम लोग ज़रूर करवाते हैं ताकि बच्चे भी एंजॉय करें, पढ़ाई के साथ साथ जो है वो उनका ये पार्ट भी आपका चलता रहे। तो आगे चलता हूँ, जो फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ क्लास के जो बच्चे हैं उनकी जो फीस है पूरे साल भर की 1,20,000 है और 10,000 रुपीज़ सिक्योरिटी है जो कि रिफंडेबल है और 10,000 रुपीज़ आपकी पॉकेट मनी है। और जो सेवन्थ, एट्थ और नाइन्थ क्लास के जो बच्चे हैं उनकी जो फीस है 1,40,000 है और पूरे साल का है, जिसमें रहना, पीना, खाना, books, bag, material, dress, stationery का सारा सामान सब कुछ इसके अंदर इंक्लूडेड है, आपको अलग से कुछ भी पे नहीं करना है। ठीक है जी। फॉर्म्स के लिए जो होता है वो हम लोग अलग से चार्ज करते हैं। जो भी 1000 रुपीज़ का फॉर्म होता है वो हम लोग, चाहे आप लोग खुद भरिए चाहे हम लोग भरवा देते हैं, हम आपकी हेल्प करते हैं, आपको मदद करते हैं फॉर्म कैसे भरना है। और उसके बाद जो आता है वो 10th, 11th और 12th class में जो है वो पूरा 1 ईयर का 1,60,000 फीस है बोर्डिंग का, जिसमें रहना, पीना, खाना, बुक्स, मटीरियल, ड्रेस सब कुछ इसके अंदर आपका इंक्लूडेड है। 10,000 रुपीज़ आपकी सिक्योरिटी है और 10,000 रुपीज़ आपका जो है पॉकेट मनी है। तो सिक्योरिटी और पॉकेट मनी फिक्स है, बाकी जो फीसेस हैं वो अलग अलग है। तो आगे चलते हैं, जो 14th point है कि जो पेरेंट्स है अपने बच्चों से जो है वो महीने में एक बार जो लास्ट फोर्थ सैटरडे होता है, ध्यान से समझिएगा, जो लास्ट फोर्थ सैटरडे होता है, क्योंकि आपको पता है जो लास्ट सैटरडे होता है उसमें छुट्टियां होती हैं, नेक्स्ट मतलब उसमें वर्किंग वो होता है आपका जो गवर्नमेंट हॉलीडे होता है। तो वो जो फोर्थ सैटरडे है उसमें आपको ये फैसिलिटी दी जाती है कि आप अपने बच्चों से आके मिल सकते हो, उनकी पीटीएम वगैरह कंडक्ट करते हैं। कंपलसरी नहीं है क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स हमारे पास दूर से हैं, बैंगलोर से हैं, लखनऊ से हैं, यूपी से हैं, बिहार से हैं, तो कई बार हर महीने आना तो बहुत इम्पॉसिबल है। तो जो भी पेरेंट्स विजिट करना चाहते हैं वो महीने में एक बार अपने बच्चे से फोर्थ सैटरडे को मिल सकते हैं। उसके अलावा आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। अगर बीच में कोई भी आ रहा है, कोई मासी आ रही है, कोई चाचा आ रहे हैं, तो वो आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ कि ये स्ट्रिक्टली है। बोर्डिंग का अपना कुछ एक डेकोरम होता है जो आपको फॉलो करना पड़ेगा, है ना। कोई इमरजेंसी है तो बात अलग है, अदरवाइज इस तरीके से बच्चों से मिलने नहीं दिया जाता है। आगे चलते हैं, जो 15th point है वो ये है कि आपको बच्चे से हफ्ते में एक बार यानी संडे को आपको बात कराई जाएगी शाम को 5 बजे से लेकर 8 बजे के बीच में। तो हर संडे संडे पेरेंट्स से बात कराई जाती है बच्चों से, ताकि बच्चे भी एक बार पेरेंट्स को अपनी पूरी जो है फीडबैक वगैरह जो है, जो रिस्पॉन्स वगैरह है वो अपना दे सकते हैं। ठीक है जी। आगे चलते हैं, जो 16th point है कि जो ये फीसेस है इसके अंदर जो बुक्स है, मटेरियल है, ड्रेस है, जो स्टेशनरी का सामान है, स्कूल का जो ड्रेस है, बुक्स है, वो सारा जो एक्सपेंस है वो स्कूल बियर करता है, वो बच्चे को फीस के अंदर इंक्लूडेड है। तो हम लोग बच्चे को वो फैसिलिटी वगैरह पूरी प्रॉपरली प्रोवाइड करते हैं। ठीक है जी। जो 17th point ये है कि 3 टाइम जो आप बच्चे को खाना वगैरह हो गया, ठीक है, जैसे ब्रेकफास्ट हो गया आपका, दोपहर में आपका लंच हो गया और शाम को आपका इवनिंग में आपका डिनर हो गया। इसके अलावा 2 टाइम टी ब्रेक होता है, ठीक है जी, एक सुबह 11 बजे होता है और एक शाम को 6 बजे होता है। तो टी ब्रेक में हम लोग जो है बच्चे को स्नैक्स वगैरह प्रोवाइड करते हैं, जो हल्का फुल्का सा होता है, तो स्नैक्स वगैरह प्रोवाइड किया जाता है।
18th point ये है कि जो भी एडमिशन होता है, जो मैं आपको बता दूं इतना बढ़िया सिस्टम है कि हम लोग जो बच्चों का एडमिशन लेते हैं वो मिनिमम टू मिनिमम 1 ईयर के लिए लेते हैं। और जो पेरेंट्स हैं वो हमसे पूछते हैं कि सर आपका सक्सेस रेट क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि जो बच्चे हैं ना बड़े आराम से हम लोग सिर्फ 1 साल के लिए एडमिशन कराते हैं, 2 साल के लिए, मतलब बहुत मिनिमम पीरियड के लिए एडमिशन कराते हैं। और जितने भी मेन पेपर रहते हैं पेपर दिलवाते हैं, तो बच्चा 1 साल में बड़े आराम से करके सेलेक्ट होकर निकल जाता है। तो पेरेंट्स जो है वो थोड़ा सा सोचते हैं कि कल को नहीं हुआ तो क्या होगा। बच्चा बड़े आराम से अगर सैनिक में नहीं होता है तो मिलिट्री में जाता है, मिलिट्री में नहीं होता है गुरुकुल है, गुरुकुल का dagshai है, navodaya है, सेंट्रल हिंदू स्कूल है, यूपी sainik school है, इतने सारे स्कूल हैं। बच्चा यार क्यों नहीं होगा? आप सोचो, बच्चा 1 साल पॉजिटिवली तैयारी कर रहा है, वो क्यों नहीं होगा? और हमारा भी target Sainik school military school के लिए होता है, क्योंकि वहाँ की जो फीसेस होती हैं वो काफ़ी कम होती है और बच्चे वहाँ पे जो पढ़ाई का जो लेवल होता है वो काफ़ी हाई होता है। तो हम भी यही चाहते हैं कि आपके बच्चे ऐसे स्कूलों में जाएँ, बड़े बड़े स्कूल में पढ़ें। हमारे पास ऐसा नहीं होता है कि हमने एक बार उसको 5वीं में एडमिशन करवा लिया और 12वीं तक हम उसको यहीं पे पढ़ा रहे हैं। हम लोग बच्चों को 1 ईयर 2 ईयर्स के लिए ही एडमिशन कराते हैं। जैसे कुछ बच्चे 5th class में आते हैं, उनका रिस्पांस अच्छा आता है तो उनके पेरेंट्स कहते हैं कि आप इसको RIMC Dehradun के लिए तैयारी कराओ, तो वो 2 साल के लिए रुक जाता है, है ना। जो फर्स्ट क्लास के बच्चे हैं उनको हम लोग 4th class में पेपर दिलवा के राय स्पोर्ट्स स्कूल का हो गया या गुरुकुल का हो गया, कोशिश करके उनको निकाल देते हैं। तो ये हमारा प्लान होता है। हमारा प्लान ऐसा नहीं है कि हमने बच्चे को एक बार चौथी में एडमिशन ले लिया और 12वीं तक अपने पास पढ़ा रहे हैं, ऐसा नहीं है। तो मैंने इस वीडियो के थ्रू दोस्तों, क्योंकि हम लोग है ना बहुत सारे फॉर्म भरते हैं, जैसे 5th में बच्चा पढ़ रहा है तो बच्चा जो 5th में है, जितने भी इंपॉर्टेंट पेपर होते हैं मैं आपको बता दूं वो 5th और 8th class में होते हैं। ये सबसे अच्छी चीज़ है। तो अगर आप लोग जैसे 3rd class में ले आते हो बच्चे को, 2 साल तैयारी कराते हो, तो आपको फ़ायदा क्या है कि 5th में बच्चा जो है सैनिक का भी पेपर देगा, military school का भी पेपर देगा, गुरुकुल का, dagshai का, सेंट्रल हिंदू स्कूल का, यूपी sainik school का, मतलब इतने सारे पेपर हैं। तो इसमें आपको बेनिफिट यही है कि बच्चे को दिक्कत नहीं आएगी, कहीं ना कहीं वो navodaya स्कूल्स हो गए, ठीक है, उसके अलावा यूपी विद्या ज्ञान स्कूल हो गया, कहीं ना कहीं बच्चा बड़े आराम से, किट्टूर sainik school हो गया गर्ल्स के लिए, बड़े आराम से बच्चा सेलेक्ट होकर निकल जाता है। तो थोड़ा सा आप लोग पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड से काम करो। आप लोग इतना खर्चा कर रहे हो, इतना एक्सपेंस कर रहे हो, तो आपको उस तरीके से ध्यान देना पड़ेगा। और जो हमारे स्कूल का फीस स्ट्रक्चर है मैं आपको बता दूं, जो कि एक सरकारी स्कूल है, sainik school का भी 1 लाख फीस स्ट्रक्चर जाता है और हम लोग जो है 1,20,000 लेते हैं। तो आप ये लगाइए कि जो फीस स्ट्रक्चर है वो बहुत सेम है। तो बहुत मिनिमम फीस स्ट्रक्चर पे हम लोग काम करते हैं, क्योंकि हमारे पास बच्चे बहुत ज़्यादा आते हैं हर साल। तो मेरी आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि ज़रूर घर से एक बार बच्चे को निकालिए, तैयारी करवाइए और सबसे पहले अपनी सीट बुक कराइए। तो दोस्तों, और इसके अलावा अगर आप लोग जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, ताकि हर रोज़ आपको लेटेस्ट वीडियो मिलेगी। ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई क्योंकि पूरे ऑल ओवर इंडिया से हर रोज़ 5 से 6 हज़ार कॉल्स आती हैं, जिसमें लोग QUERY करते हैं, कंसल्ट करते हैं, पूछते हैं, पता करते हैं फॉर्म कब निकलने, स्कूल का एडमिशन कब स्टार्ट हो रहा है, फ़ीस कैसे जमा करानी है। तो मेरी आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है। और हमारा Android ऐप जो है वो इंस्टॉल कीजिए, बहुत ही हेल्पफुल है। उसमें सिर्फ और सिर्फ डिफेंस कोर्सेज़ के बारे में ही जानकारी दी जाती है। तो और हमारे जो WEBSITE है उसके ऊपर पूरी जानकारी दी हुई है। तो thank you so much for watching this video. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने सगे संबंधियों के साथ, ताकि उनको भी हेल्प मिले यार, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा नहीं रह गया, जनवरी फरवरी मार्च सिर्फ 3 महीने ही रह गए हैं। तो जो भी डिसीजन लेना है जल्दी से जल्दी लीजिए। इसके अलावा एक बैच है जो हमारा 20 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, वो सिर्फ 3 महीने का बैच है, जनवरी फरवरी मार्च, और उसमें हम लोग gurukul kurukshetra और सेंट्रल हिंदू स्कूल वाराणसी के लिए तैयारी करा रहे हैं। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय Bharat. Thank you so much.